नमस्कार थात्यों मैं राहुल सर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार रोजगार विदंकित पर दोस्तों सभी को नमस्कार है सभी लोग क्लास में पदा रहेंगे जल्दी से सभी को रामराम भीया रामराम नमस्ते गुड़ अफ्टर नून जैहिंद सभी का निर्जेश गुजर विवेक विकरांत परदान आकाश भाटी सवागत है सभी लोग फटा फट से क्लास से जुड़ेंगे चेप्टर है आपका लॉजिकल सिक्रेंस ऑफ़ वर्ड सब्दों का तारकिक किरम एकदम सांदार चेप्टर है बेटा एससी इस चेप्टर से जादा तो नहीं कह सकते लेकिन किसी किसी सिफ्ट में आपको देखने को कुशन अवश्य मिलेगा बेटा एससी जीडी में भी पूछे गए थे कुशन और बाकी एससी जो भी एक्जाम कराती है बेटा हर किसी एक्जाम में कहीं न कहीं कुशन देखने को मिली जाता है अब हो सकता है वो आपकी सिफ्ट हो हो सकता है वो आपके दोस्त की सिफ्ट हो ठीक है सबी का स्वागत है सभी का स्वागत है सभी लोग जल्दी से क्लास से जुड़ जाईए अब यहां दे को कुश्चन किस परकार से आते हैं आपको कुछ सब्द दिये जाएंगे और उन सब्दों को क्या है यह सकता है उनको आदारित कुश्चन मिल जाए आपको तो मतलब कहने का अर्थ है देष विदेष तक वी जाइनगे हर तरीके हैं तो जल्दी से किलास को सभी लोग फटा-फट से सेर करेंगे बिटा सबसे पहला कुशन है मानव सरीर के अंग दिये गए हैं मानव सरीर के अंगों का नाम यहां पर दिया गया है उस विकल्प का चैन करें जो दिये गए सब्दों का सार्थक किरम दरसाता है घुटना नाभी बहुं कमर और ठुड़ी चिन ठुड़ी इसको बोलते हैं ठीक है ठोड़ी तो बहुं आप जानते ही हो बिटा है ना घुटना आप जानते हो क्या होता है ठुड़ी आप जानते हो क्या होता है ना भी आप जानते हो और कमर भी आप जानते हो अब या तो यह सरीर के टॉप वाले हिस्से से आ सकते हैं bottom की तरफ या सरीर के bottom से top की तरफ जा सकते हैं कोई एक लेकर चलो अगर वो option में मिल जाता है तो ठीक नहीं उसको reverse कर देना उसको reverse कर देना है जिसे मैं अगर सरीर के top से चलना start करूं tops है तो सबसे पहले इनमें क्या आएगा बिटा सबसे पहले बात करूं घुटना नाभी कमर बहुं और ठुड़ी तो सबसे टॉप पर बेटा क्या आएगा बहुं आएगा बहुं यह ठीक है यह सबसे उपर आ गया आपका तीन नमबर ठीक है बेटा सबसे उपर उसके बाद जैसे ही नीचे की तरफ आप चलते हो तो ठोड़ी आ इसके बाद हमने देखा तीन के बाद पाँच आगया ठोड़ी ठोड़ी के बाद क्या आएगा बिटा नाभी आएगी बहुं आएगा खमर आएगी यह जाए गवार अ nytधि दो नमबर और इसके बाद सबसे लाक्म्ला सबसे न चला जाएगा घुटना तो 35241 यह सो आप र 14253 1 4253 कौनसा ओप्षन सही ओने वाला है बी ओप्षन कौनसा ओप्षन सही है वी ओप्षन एकदम सांधार है रोग ना भाई उपर रोखो बस यह सर सिटिंग अरेजमेंट में बार लोग पंक्ती में बैठे हैं उस तरह का एक कुश्चन करवाऊ सर पिलीज बार लोग बार लोग बोल रहा है या बारह लोग 12 प्यूपिल बटा दस तक का तो मैंने कराया है ना चलो बारे वाला आगे कहीं प्रैक्टिस सेट वगेरा मैं करा दुगा cieliche ककलास कर रहा है अब लोग सारे इवलीबल नहीं थे खल खिलास में है ना कल कल कम थे आप किलास में लोग चलो फटाफट से बढ़ते हैं आगे की तरफ next question की तरफ चलते हैं बेटा next question देखेंगे सभी लोग question number 2 question number 2 फटाफट से चेक करो और जल्दी से बेटा सभी लोग class को share कर दो फटाफट से सभी लोग class को like और share करेंगे speed मैं परिक्षन साक्षतकार नियुक्ती आवेदन जॉब ओफर नौकरी प्रस्ताब तो बेटा अब आपकी नौकरी की बात चल रही है आपको जॉब कैसे कैसे मिलती है मालो SSC GD के form निकलेंगे तो आप सबसे पहले क्या करोगे बेटा सबसे पहले करोगे आवेदन क्या करोगे सबसे पहले form भरोगे हैना आवेदन करोगे आवेदन करोगे आवेदन करने के बाद क्या होता है आवेदन करने के तुरंत बाद आपका test होगा परिक्षा होगी य इस पिरकार से आएगा फिर उसके बाद आपको नौकरी प्रस्ताव मिलेगा चार नंबर और फिर उसके बाद आपका सेलेक्शन हो जाएगा पांच नंबर जौब ऑफर नौकरी प्रस्ताव तो option number कौन सा सबसे बेस्ट होने वाला है देखो ज़रा ध्यान से, option number कौन सा सबसे best है, बिलकुल 213 और 45, 213 और 45, option number first एकदम correct है, कोई दिक्कत परिशानी किसी को, बिलकुल, सभी का सांदार अंसर्फ, option number first एकदम सांदार है, बिलकुल गजब, next की तरफ चलो, next, देखो यह आ गया, मैंने बोला था न, विदेश, द कुशन देखने को मिलेगा, और यहां, यहां दिया गया है, यूरोप, जर्मणी, फ्रैंकफर्ट, ब्रहमांड और विस्व, यह साइज के अनुसार ही रखने है, साइज के अनुसार कैसे रखोगे, सबसे चोटा कौन, उससे बड़ा कौन, उससे बड़ा कौन, उससे सबसे पहले आएगा ये वाला सबसे पहले कौन आएगा फ्रेंकफर्ट आएगा यानि की जर्मनी जर्मनी में पढ़ता है फ्रेंकफर्ट ये एक सहर है जर्मनी का जर्मनी कहां पर मिलेगी आपको ढूंडो जरा जर्मनी मिलेगी यूरोप महधीप में और यूरोप बेटा कह लेगा 32 154 32 154 option पहचान करो कौन सा सही होने वाला है option नंबर सी किलियर हुआ सारी चीज है हर टाइप का कुश्चन रखा है लगबग लगबग 30 30 के करीब आपके कुश्चन है तो 30 कुश्चन हो में यह पूरा चैप्टर समाप्त होने वाला है हर टाइप का कुश्चन आपके लिए रखा है हर टाइप का चलो जी बढ़ते हैं बटा आगे की तरफ next कुश्चन क्या कहने वाला है देखो हाँ यह कुश्चन बहुत सांदार है बहुत जबर्दस्त पहले मैं आप से पूछना चाहरा हूं क कि आप इसका अंसर क्या दोगए यह कुश्चन में लौजिक की बहुत ही अलग है अलग वाला लौजिक है बहतरीन वाला पहले आप लोग बताओ कि कुश्चन नंबर चार का सही जबाब क्या होने वाला है पड़ो आंखें, नाक, उंगलियां, बाल, घडियां इसे में बोला मैं करा दूंगा बेटा है ना चलो फटा फट से बताओ फटा फट से बताओ यहां कुश्चन का आंसर क्या होने वाला है लॉजिक क्या लगने वाला है कुछ लोग एकी तरफ भाग रहे हैं कुछ लोग डी की तरफ भाग रहे हैं भाई सामदार बेटा लॉजिक दो पेर हैं उंगलिया कितनी है भाइया पांच हात में होगी इस हात में पांच इस में पांच पैरों में होगी तो टोटल बीस तो आपकी विठा हुझा जाएंगी अगँठे को मिला कर ठीक है ना चलो फिंगर्स की बात की जाए तो यह उसी पर आधारीत है जैसे अगर मैं आंखें कितनी है आंखें कितनी है आरत दो है यानि कि उनकी काउंटिंग की ज़्यारीगट उसके बाद आंखों से जादा क्या ँंग्लिएं हड्डियां या बाल उंग्ली तो शरीर पर दसी तो होगी किसी के गवारह भी हो जाएं बारह भी हो जाएं जो एक अद फालतू आजा जो जाना देखी होगी जैसे रितिक रोषण के एक अगूठा फालतू है एकस्ट्रा है तो गयार भार्ह हो जाती है यह तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन संख्या संख्या जो वो इसके बाद इसकी ही आने वाली है now we are की जाए हड्डियां जादा होती है या बाल जादा होते हैं बाल तो गिने नहीं जाते कितने होते हैं सरीर पर किसी ने गिने क्या बाल नहीं हड्डियां जानते हो आपकी मनुष्य सरीर में कितनी हड्डियां होती है बाल तो बिटा अंगिनत हैं इंफिनीटी पता नहीं कितन करें कि एक दम सांदार अंसर लोजिक क्या था उनकी संख्या पर आधारित कुश्यं था संख्या किसकी कितनी कितनी है अध Garrison कि कर वागचीटी कुट्था हाती गोरईया कां खजूरा कां खजूर जानते कॅध कां खजूरा देखा मर्यों यही बनादेता हूं ओ भाई कांतर बोले हैं हमारे हाँ तो इसको क्या बोले है ये इसका मुंग हो गया दिख गया कान खजूरा कान खजूरा होता है बहुत सारे पैर होते हैं इसके सत पत बोला जाता है सो पैर वाला सो पैर वाला ठीक है बहुत सारे पैर होते हैं तो ये इसके पैर ही है इधर उदर जो है चारो तरफ तो ये कान खजूरा होता है कान खजूरा इसमें कुछ भी डिजाइन तो मंदर बनाना चाहो बेटा कुछ भी बना लेना है ना रंग भर देना इसमें कुछ भी तो ये आपका कान खजुरा बनकर त्यार है तो बिटा चेक करो सबसे छोटा जीव कौन सा है इन में सबसे छोटा तो बिटा चीटी है सबसे छोटा क्या है इसमें चीटी है सबसे छोटा चीटी सबसे छोटा उसके बाद बाग कुत्ता हाती यही आएगा कान खजुरा कान खजुरा कीड़ा है यह चोटा सही होता है फिर कान खजुरा के बाद क्या आएगा बिटा गौरईया आएगी चिडिया इससे बड़ी चिडिया होती है चलो चिडिया से बड़ा कौन सा जीव है इनमें से कुत्ता हो जाएग टाइगर एक नंबर और इससे भी جादा भएंकर हाती चार नंबर लो भूआ च्छत्तीस बावन-चौधत है ऑप्शन नंबर कौसा सही होने वालाय च्छत्तेस बावन-चौधत है उप्शन नंबर बी एकदम बहत्रीन है एकदम सांदार कोई दिक्कत परिसानी किसी चैक करो कौन सा सई होने वाला है और से देखेंगे कोई या कोई आप देकिन अपर ड्लते हो प्रेल गरते हूं ना तो लिज्टे मानलों किसी के कॉमेडी वीडी बनाने की सोच रहे हो हना थरिल बनाने की सोच रहे हो कुछ भी मतलब कहने का अर्थ है पहले उसके बारे में script त्यार करोगे आप सोचोगे कि हमको करना क्या है script के बाद फिर उस पर rehearsal करोगे एक दो बार करके देखोगे क्या सारी चीजे सही चल रही है नहीं रिहर्सल के बाद आप करोगे उसकी recording recording करोगे recording करने के बाद क्या करोगे दर्सकों को दिखा दोगे या editing करोगे पहले recording करने के बाद editing करोगे कहीं उसमें कोई फॉल्ट तो नहीं है जो बलत चीज़ें आप उनको हटाओगे है ना एडिटिंग करोगे पांच नंबर और सबसे लास्ट में फिर वो दर्सक यानि कि उसको देखेंगे दर्सक 42 152 152 153 यह कौन है भाई सर मैं बहुत लेट आया हूं आपका वीडियो पिछला वाला कवर कर रहा हूं और क्या सर हिंदी का नोट करूं या सिर्फ वीडियो देखूं मतलब बेटा चीजों को पहले समझने का प्रियास करो PDF तो आपको मिली जाती है यहां साथ की साथ नोट करने की आवशक्ता नहीं है चीजों को यहां नोट करने की आवशक्ता नहीं है आपको क्योंको PDF आपको मिल जाती है application पर मिल जाती है न सभी को तो इसको इसको नोट करने की अभी फिलाल में जरूत नहीं है बस यहाँ नोट करो यहाँ दिमाग में गेरो सारी चीजों को ठीक है चलो जी बढ़ते हैं बेटा आगे की तरफ next question क्या के रहा है अच्छा answer नहीं लगाया भी answer नहीं लगाया देखो 42 153 कहां पर है 42 153 यह रहा आकार ही है प्रत्षवी के बारे में कोर वयyumamandeal ब्रहमांड सतय आकास गंगा उसे क्रोड जो होता है जैसे कि प्रत्वी में यह जो इसका बिलकुल सेण्टर वाला भाग है उसको Criminal त worn Ok ठीक है चलो तो कोर आ गया सबसे सेंटर में कोर कोर आ गया सबसे सेंटर में उसके बाद बात की जाए उसके बाद बात की जाए तो सतह आएगी सर्फेस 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 के बाद बिटा वायू मंडल आपको दिखाई देगा सतह पर क्या होता है वायू मंडल होता है और कार की तो बटा तीन नंबर सबसे बड़ा हो जाएगा तीन नंबर सबसे बढ़ा है चेक करो तीन नंबर फिर हो है जर्मनी का एक सेहर है फ्रेंकफर्ट वह पढ़ता है जर्मनी के अंھर जर्मनी कहां पढ़ता है यूरोब महःदीग में महणदीप आ गया महणदीप कहा मिलेगा आपको विस्व में मिलेगा संसार में और संसार से भी बड़ा क्या हो जाएगा ब्रह्मान्ड हो जाएगा इसमें दिक्कत क्या थी बेटा 32154 ही तो लगाया था मैंने 32154 चलो भाई अगले कुश्चन पर आजाओ अगला कुश्चन क्या है आपका कुश्चन नंबर 8 चेक करेंगे सबी लोग रोकना भाई MS धोनी पर क हमें पता कैसे लगेगा कि कौन सा लोजिक है किस कुश्चन में लगेगा और लोजिक हम लगाते हैं वो भी आंसर में हुआ तब क्या करेंगे ऐसा नहीं हो सकता ऐसा नहीं हो सकता किरम एक ही होता है कुश्चन का ऐसा नहीं अपनी तरफ सा आप कुछ भी बना दोगे यह है sketch बनाऊगे न सबसे पेदे यू Dry ऐसी सकेचित आपने बनाया मालो जो कि Esse की पेल्टिंग यह इससेरे दो इसा किरेम करना यनिस पर लगा दोगें चार नंबर te को जाकर exhibit करोगे यानि कि परदर्शित करोगे है ना तो तेईस इसमें आप अपना थोड़ी ना जोड़ सकते हो कुछ जो वास्तविक किरम है वो यही है सबसे पहले क्या करोगे बेटा सबसे पहले आप sketch करोगे कोई आकरती बनाओगे चित्र बनाओगे पेंटिंग बनाओगे फिर उसमें color भरोगे color भरने के बाद उसपर frame लगाओगे frame लगाने के बाद उसको पिर दर्सित करोगे दिखाओगे सब को देखो इतनी अच्छी बनाइए मैंने पेंटिंग ठीक है तो 23,41 इसका answer हो वाला है option number first आप इसमें अपनी तरफ से कोई logic नहीं लगा सकते ठीक है ना जो वास्तिविक किरम होता है जैसे कि यह है किरम यह बीमारी के ओपर दिया एक कुशन उप्चार सुधार वाइरस लक्षन सबसे पहले क्या चीज़ आएगी है कि देखो कि अब Nikkion सब्सक्रीट पहले तो बीमारी ये हेगी चारत भाद में आएगा वाइरस वाइस शंकरम्ण के द्वारा फैलने लगा, संक्रमन हुआ, और फिर उसके लक्षन दिखाई देने लगे, खांसी, जुखाम, बुखार, है ना, ये लक्षन दिखाई दिए, दिखा था अपने, भई सबसे पहले वाइरस आया, वाइरस से संक्रमन हुआ, इन्फेक्शन, फैलने लगा, फैलने इलाज हुआ एक नमबर और इलाज के बाद फिर लोग ठीक भी हो गए भीया दो नमबर 35412 काम खतम काम खतम बताओ इसमें क्या दिक्कत है चलो क्या है आपका अंसर 35412 35412 ऑप्शन नमबर सी ऑप्शन नमबर सी एकदम बहतरीन एकदम गजब बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ कुशन नमबर 10 लो भाईया ये क्या है इमेल अकाउंट खोलना इमेल कंपोज करना कंप्यूटर स्टार्ट करना इमेल एड्रेस प्रिविस्ट करना कंटेंट लिखना मेल भेजना यानि कि आपको किसी के पास मेल भेजनी है तो मेल तो सबसे लास्ट में भेज़ोगे ये तो फिक्स हो गया ये तो सबसे लास्ट में जाएगा है ना किसी के पास आप मेल भेज रहे हो तो उसमें आप क्या-क्या काम करोगे क्या-क्या काम करोगे अब यहां देखो कंप्यूटर स्टार्ट करना दिया है सबसे सुरुवात में स्टार्ट कंप्यूटर है ना स्टार्टिंग दा कंप्यूटर तो कंप्यूटर से आप बैठकर मेल भेज रहे हो बहुत से अपने फॉन से भेज देते हैं ना वो चीज़ लगे लेकिन फॉन यहां पर नहीं दिया तो computer दिया है आप computer पर जाओगे computer open करोगे उसको start करोगे start करोगे तो सबसे पहले आप क्या करोगे computer को आपने start किया start करने के बाद आप क्या करोगे email account खोलोगे अपना है ना उसमें अपना password आइडी वगरा जो भी है वो डालोगे email account open करोगे अपना थीन के बाद एक नमबर आएगा थीन के बाद एक नमबर आएगा उसके बाद आप क्या करोगे email एड्रेस भरोगे email इमेल कंपोज करोगे कंपोज करना उसको ओपन करना देखना उसको अपने अकाउंट पर पहुंचना ठीक है फिर फिर आप क्या करोगे बिटा इमेल एड्रेस भरोगे कहां आपको मेल करनी है कहां आपको मेल करनी है उसके बाद आप कंटेंट लिखोगे क्या उसमें आपको है क्या मैसिज आपको भेजना है किसी को और सबसे लाश्ट में तो बेटा यह आएगा छे नंबर 312-456 312-456 कौन सा option सही होने वाला है कौन सा option सही होने वाला है बिल्कुल सांदार option नंबर फर्स्ट 312-456 किलियर हुआ सभी का देखो कितना सांदार था उपर दिखाना यह कौन है लो बस कि नीचे कि बस ऊपर चलो थोड़ा सा बस यह यह कि सनी चौहान 74 आज मेरा जनम दिन है आपका आसिरवाद चाहिए बटा आसिरवाद तो तब दूंगा जब रसगुल्ले में लेंगे हैं आशिरवाद फिरी में ले रहा जनम दिन है और दावत भी नहीं है ऐसा क्यों चलो ठीक है बटा जनम दिन की बहुत धेर सारी सुब कामना आपको खोब मेहनत करो खोब जिन्दकी में आगे सफल हो बढ़ते रहो मेहनत करते रहो उस विकल्प का चैन करें जो दिए गए सब्दों का सार्थक किरम दरसाता है स्टार्फिस ब्लू वेल सार्क विशालका एक अच्छवा पेंग्विन हां यह यह दो बार कुश्चन आया है इसी प्रकार का थोड़ अगर डिक्सनरी वगएरा कुछ ऐसे देखते हो तो यह स्टार्फिस सितारा मचली जिसको बोलते हैं इसको बोला जाता है सितारा मचली यह कुछ इस तरीके से होती है स्टार्फिस सितारा मचली बोलते हम इसको तो सबसे छोटी बिचारी यही है स्टार्फिस सार्क ब्लू वहेल सबसे बड़ी तो वहेल है जानते हो इस प्रत्वी का सबसे विसाल का यह जनतू कौन है बिटा वो ब्लू वहेल है तो दो नमबर तो सबसे लाश्ट में तो ऐसे भी मालो किसी कुश्चन में आपको चीजें समझ में नहीं आ रही तो थोड़ी सी कोसिस कर सकते हो कि एक यह जो सबसे लाश्ट में यह इंघा यह दो तो फिक्स हो गए तो एक दो लास्ट में नहीं आ रहा एक सुरवाट में नहीं आ रहा है एक सुर्वाट में यह जो इस לפ ound काम खथम हो गया कुश्यन का तो आंसर मिल लिए को सबसे च्और हो होता है कच्छुआ और इतना बड़ा भी होता है बहुत बड़ा भी कच्छुआ होता है सर्च करके देखना आपको पता चल जाएगा तो चार नंबर यहां लिखा हुआ भी है जैंट टाइटल यानि की विसालकाय कच्छुआ विसालकाय कच्छुआ इससे बड़ी क्या होती ह सार्क मचली भी right होगा बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ उस विकलफ का चैन करें जो दिये गए सब्दों का सार्थक करम दर साता यह भारत की राज्येन पर दें है ना भारत के राज्य परादारित एक विस्व वाला आ गया ये भारत वाला आ गया जानते हैं भारत के को तो solve करी लोगे सबसे छोटा क्या है चेन नहीं कहां पड़ती है कर लोगे ना बताने की आवशक्ता नहीं है वैसे चेन नहीं कहां है बिटा चेन नहीं है आपकी तमिल नाडू में तमिल नाडू कहां पर है भारत में भारत यहां दिया हुआ नहीं है लेकिन है ना चेन नहीं चेन नहीं कहां है तमिल नाडू तमिल नाडू कहां मिलेगा एसिया महादीप में मिलेगा एसिया महादीप में और वर्ल्ड वो पड़ेगा आपका ब्रहमांड में सबसे उपर 25,431, 25,431 option ही नहीं है पलट दो तुरंती बटा इसको change कर दो तो आप लिखोगे 13,452 यानि कि 13,452 इसको reverse करके लिख दोगे बड़े से छोटे की तरफ हम छोटे से बड़े की तरफ गए option दिखाई नहीं दिया तो हम इसको reverse कर देंगे उल्टा कर देंगे तो एक तीन चार पांच दो option नंबर आपका सही होने वाला है फर्स्ट वाला एक तीन चार पांच दो next टॉंसिल कान्य का परदा जंगा पेसी ना भी थैला मस यह आपके जो हैं सरीर के अंग है और इनका किरम आपको बताना है कि कौन सा किरम अब लोजिक ढूड़ो गे तो एक में तो मैं आपको बताया था संख्या पर आधारित क्या यहां संख्या पर आधारित चीजे मिलेंगी बिटा कान का परदा टॉंसिल्स ना भी ना भी एक होती है टॉंसिल्स बिटा और कान का परदा जंगा पेसी एक होती दो होती है तो यह उस पर तो आधारित नहीं है सरीर के अंग कि आपके मस्तिस्क में आपको ये गरंथी मिलेगी है ना थेलमस गरंथी उसके बाद उसके बाद आपको क्या मिलने वाला बिटा कान का परदा मिलेगा तीन नंबर कान के परदे के बाद आपको क्या मिलेंगे टॉंसिल्स गले में होते हैं है ना गले में होते हैं टॉंसिल्स फिर ना भी आपके पेट पर होती है यह रहा सेंटर बोडी का सेंटर पार्ट जिसको बोलते हैं फिर सबसे लास्ट में जंगापेशी, जांग की जो हड़ी होती है थाई जांग की जो हड़ी होती है जंगापेशी. काम खतं 53 1214, 53 124 option number डी, option number डी एकदम correct होगा, एकदम सामधार होगा. चलो, बढ़ते हैं आगे की तरफ next question पर आ जाओ, लो भीया, किसी के घर में साधी बरात आ रहे है भीया, साधी होने वाली है, तो बीटा सबसे पहले क्या काम किया जाता है, गर बनवाया जाता है, बढ़ी है, तरीके से, मजबूत तरीके से, आपका selection हो गया, है ना, आपकी job जॉब लग गई जॉब लगने के बाद क्या करोगे आप अपने लिए घर बनाओगे अच्छा सा घर बनाने के बाद क्या करोगे साधी करोगे ठीक है तो साधी से पहले आपका घर बनने आप तयार हो रहा है तो घर में बनाने की जो कंडिशन होती है कि सबसे पहले घर में ब रखी जाती है नीव ठीक है सबसे पहली जो इट रखी जाती है खुदाई करने के बाद तो उसको बोलते है नीव सबसे पहले नीव रखी जाती है उसके बाद नीव के बाद क्या है दीवारें बनना स्टार्ट होंगी दो नंबर दीवारें बनना स्टार्ट होई दीवारों क पिर छत लेंटर डल जायेगा बैटा लेंटर दीवारों पर चलो भी या च्छत बनकर तयार हो गई फिर फरस का काम चलेगा फरस होगा सिमेंटिंग होगी यह काम होगा है ना फरस सिमेंटिंग दोनों एक साथ ही लिख दिए चलो जी छे नंबर यहां आ गया फिर उसके सजावट का समान आप लेकर आओगे जैसे कि हाना कि सोफा सेट कुरसी बैड है फिरीज एसी कूलर सब चीज लाके रखोगे तो वह सजावट की काम है पंखा लगाओगे बढ़िहासे डिजाइन वाले अच्छे से लाइट लगवाओगे अच्छी सी तो बैयालिस चपन तेह बैयालिस चपन तेहरे option नमबर डी option नमबर डी एकदम करेक्ट होने वाला है एकदम सांदर नेक्स्ट कुष्य नमबर 15 लो भी अब घर में घर वाली आ चुकी है अब अब खाना बनाना सीख लो तो क्योंकि वह आकर ऐसा भी हो सकता है कि तुम से किसी दिन खाना बनवा दे तो ऐसा हो सकता है तो खाना बनाना भी सीख लो कैसे कैसे बनाते हैं खाना पकाना सुभे दोपहर का भोजन मचली वेंजन बाजार तो क्या करोगे अब आप क्या करोगे उसने बोल दिया आज मैं खाना नहीं बना रही अपने आप बनाओ अब करो तो अब करो बनाओ खाना फटा-फट से स्पीड में, ठीक है, बाई option भी हो सकता है, इजी वे, बिटा, आप कर सकते हो, मैंने बोला ना, आप कर सकते हो, किसी भी पिरकार से option पर भी, साथ की साथ नजर रखो, लेकिन जो चीज आपके सामने है, आप इनको किरम में रखोगे, कितना ही समय लग रहा है, दस से पंदरे सेकेंड के अंदर अंदर, जादा से जादा बोल रहा हूँ, दस से पंदरे सेकेंड के अंदर-अंदर हो जाएगा, इससे जादा समय नहीं लेगा ये cushion, सबसे पहले आप क्या करोगे, सुबह को उठोगे, वाइप ने बोल जया, मैं खाना नहीं बना रही, जाके बजार से समान लेकर आओ क्योंकि समान खतम हो चुका है आप क्या करोगे बाजार में जाओगे बाजार में गए पहुंच गए जी बाजार में सुबह उठते ही मारकीट में वहां से क्या खरीदा आपने बिटा खरीदने के लिए मचली दी गई थी मचली बन रही आज तो घर में बाई हद हो गई मचली फिस खरीद के लाए फिस खरीद के आप लेकर आए तो आपने क्या किया फिर खाना पकाया यानि की भोजन को बनाया फिर भोजन बनकर आपका तयार हो चुका है वेंजन जो भी आप बना रहे हो वो बनकर तयार है उड़ा दोगे दोपैर को उसको फिर दोपेर का भोजन उसको साप कर दोगे फिर 25-41-63 25-41-63 कौन सा option सही होने वाला है option number A एकदम सांदार होगा बढ़ते हैं next की तरफ question number 16 उस विकल्प का chain करें जो दिये गए सब्दों का सार्थक किरम दरसाता है उत्तर से दक्षन यहां लिखा हुआ है special में दे दिया भाई लिख कर उसने question में उत्तर से दक्षन यानि की आपको ऐसे आना है ऐसे आना है राज्यों का जो किरम है वो टॉप से बॉटम की तरफ जो हमारा map होता है भारत का नक्सा जो है उसमें उत्तर से दक्षन की तरफ जो जो राज्य आ रहे हैं वो कैसे कैसे आ रहे हैं यहां राज्य नहीं सहर लिख क्यूं ही है चलो तो फटाफट से देखो कैसे कैसे आओगे सबसे टॉप पर क्या मिलने वाला है बिटा सबसे उपर आपको इन में मिलेगा दहरादून पढ़ता है आपका उत्तरा खंड में उत्तरा सबसे उपर दहरादून के बाद फिर आगरा मिल जाएगा यूपी में पढ़ता है आगरा मिल जाएगा यूपी में चलो जी दो बड़ी आसानी के साथ यहां देखो 36 वाले दो आप्शन है एक तो यह रहा एक यह रहा तो आप इसको गलत कर दोगे इसको गलत कर दोगे अब जैसे ही मैं तीन के बाद छे पर आगरा के बाद कौन सा पड़ेगा भोपाल मद्य परदेश में पहुच जाओगे एमपी में चार नंबर और चार नंबर तो बटा एक ही आप्शन में दिया था तो आप इसको भी गलत कर दोगे काम खतम हुआ ना कोई दिक्तत किसी को कोई परिशानी तो आपने देखा यहां चार और दो में से एक ही ऑप्शन से ही हो सकता था तो भोपाल पहले आ रहा है तो तीन छे चार अब इस भोपाल के बाद आपका क्या आने वाला है नागपूर महराष्ट में पड़ता है दो नंबर आ जाएगा और महराष्ट के बाद आ 37, 42, 15, option number D, option number D एकदम सांधार होगा चलो बढ़ते हैं आगे की तरफ, बढ़ते हैं आगे की तरफ, question number 17, बाजू बंद, बाजू बंद, belt, escort, मोजे, पगड़ी, जो सरीर पर आप कपड़े पहनते हो, वस्तर पहनते हो, उनको पहनावे के रूप में दिया गया है तो बढ़ता आप इनको कैसे, आप इनको कैसे रखोगे, जो आप वस्तर पहनते हो, उनका किरम कैसे है, सरीर के टॉप से ही आजाओ, बढ़ता पगड़ी दिया ना, तो सिर पर पगड़ी पहनी जाती है, सिर पर, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, पगड़ी को उठा option है पगड़ी वाला भाई काम खतम कितनी जल्दी से अंसर आ गया कितनी जल्दी सांसर आ गया एक पर यह तो दिया है पगड़ी तर्बन जो सबसे टॉप पर सिर पर पहनी जाती है पगड़ी लो भाई या और एक की option में था काम खतम एक सेकंड से ज्यादा लगा क्या कुश्चन आपने पढ़ा और एक ही सेकंड में आंसर भी आ गया पगड़ी के बाद क्या होगा पगड़ी के बाद क्या मिलने वाला है एसकॉट होता है जो गले पर आप टाई पहनते हो ना तो यह कुछ इस परकार से जो होती है जो आप टाई पहनते हो कुछ इस तरीके से तो यह उपर कॉलर पर जो लगाते हैं एसकॉट उसको बोलते हैं तो यानि की तीन नंबर यहां पर आ जाएगा तीन नंबर यहां पर आ लटकियां महीलाएं पूरा पूरा कहने का अर्थ है बाजू बंद जो है आप कुछ भी इस पर बेंड वगेरा कुछ ऐसे लगा सकते हो ठीक है और फिर उसके बाद नंबर आने वाला है बेटा बेल्ट कमर पर आप बेल्ट पहरोगे और सबसे लास्ट में जो है आपके मौज मौजे यानि की जुर्राब जिनको आप बोलते हो सौक्स वो आ गए आपके सबसे लास्ट में ठीक है चलो बहुत सांदार ऑप्शन नंबर तड़ेपन एक सो चौबिस यह तो पहले ही सही हो गया था इसमें बताने की कोई आवशिक्ता नहीं थी लो भाया सांदार की बहुत फैमस बिल्डिंस है इमारत हैं इनकी उचाई के अनुसार इनको रखना है उचाई के अनुसार एफ़िल टावर हो गया एमपायर स्टेट बिल्डिंग हो गया कुत मिनार हो गई बुर्ज खलीपा हो गया बुर्ज खलीपा तो बिटा इनको इनकी हाइट के अनुसार रखना है एफिल टावर की जो हाइट होती है वह तीन सो से लेकर तीन सो तीस मीटर तक होती है एंपायर सिटी एंपायर स्टेट बिल्डिंग की कितनी होती है बताओ जल्दी से फटा फट यह लगभग क्योंकि यह जीएस का कुश्चन है तो थोड़ा सा जीएस की आपकी मजबूत होनी चाहिए एक केरा 382 है जी तो पिटा मैंने यह थोड़ा सा ऐसे ही बताया अंदाजे से ठीक है जो थोड़ा सा मेरी जीएस जो थोड़ी बहुत मजबूत है उसके हिसाब से बता रहा हूं तो आप इसको अच्छे ढंस है इनकी हाइट एक्जेक्ट नाप लेना कितनी कितनी है जाकर फीता मत लगा दे ना वहां पर है ना वहां पर कभी जाकर फीता लगा दो यह लगबग साड़े 800-830 के सम्तिंग मैं कर रहे है तो मतलब कहने करते हैं आपको इनकी हाइट के 31, 24, 31, 24 नहीं है औप्शन मैं पलट दो तुरंट 42, 32 क्या 42 तेहरे औप्शन मैं है जी बिलकुल 42 तेहरे औप्शन मैं है क्योंकि 31, 24 हमारा आंसर मैं नहीं था आप इसको मत छाप देना जल्द बाजी मैं ठीक है ना बहुत से स्टूडेंट क्या करेंगे जी कुतम मिनार त कि तीन लास्ट मैं भी दे राखा है तो या तो छोटे से बड़े की तरफ या बड़े से छोटे की तरफ कभी जल्द बाजी मैं करो और इसको लगाया हूँ यह गलत है यह गलत है ऑप्शन नंबर ए राइट होगा नेक्स्ट निमलिखित नामों को भौगवलिक स्थिति के अनुसार करमिक करम को दरसाने के लिए सही विकल्प चुनिए तो ये भी आप अभी तो कराया अभी आपको दिये गए थे सहरों के नाम और अब आ गया आपका बिटा राज्यों के नाम इस पेसल में तो ये दो तरीके से से लगाऊगे किरम में और लाइकों की संख्या देख लो आदे के बराबर आदे के रोज आप से एक ही बात बोलनी पड़ती है इसा क्यूं करते हो बिटा मतलब तुम्हारा फर्ज नहीं अच्छा यह काम करने का कि चीजें इतनी अच्छी आपको मिल रही है तो फिर भी फिर भी जो है लाइकों की संख्या कितनी कम है चलो सबसे टॉप पर सबसे टॉप पर बिटा सबसे उपर कौन सा उत्तर से दक्षन की तरफ अगर मैं आऊं तो सबसे उपर मिलेगा मुझे राजिस्थान राजिस्थान से लगा हुआ मिलेगा बिटा गुजरात है गुजरात के बाद आपको मिलने वाला है महरास्ट महरास्ट और फिर महरास्ट के बाद करनाटक और करनाटक के बाद के बाद केरल 241.35 है क्या 241.35 कोई दिक्कत 241.35 241.35 की अगर मैं बात करूँ तो बेटा ये किस पिरकार से तो आप्शन में नहीं है आप इसको पलट दोगे तो पांच तीन एक चार दो पांच तीन एक चार दो option number B आपका right होने वाला है option number B आपका right होने वाला है एकडम सांदार तो तो अगर बात की जाए तो बेटा आपका option है B बिलकुल correct next लो भाया भारत की नदिया आ चुकी है और नदियों को भी कैसे रखा गया है उत्तर से दक्षणी रखा गया है लो भाया नदियों के उपर भी कुशन मतलब GS related कुशन रख दिये भाई GS GS वाले portion में आप पूछ कर reasoning में पूछ रहा है आपसे एक्जामनर भी पूरा ही चालाक है और आपको उससे भी जादा चालाक बनना है आप अपना काम मजबूत रखो अच्छे तरीके से उसको मौका ही मत दो कि वह आपको नहीं फसा सके ठीक है तो जो भारत की पिरमुख नदियां है उनका किरम दिया गया है और उत्तर से दक्षन उत्तर से दक्षन बहने वाली नदियां तो वो सबसे उपर कौन सी नदी मिलेगी आप अगर भारत के मैप में आते हो उपर से जम्मु कस्मीर से उपर से आना स्टार्ट करोगे ऐसे तो बिटा आपको कौन सी कौन सी नदी मिलेगी सबसे पहले देखने को कौन सी मिलेगी चेक करो सबसे पहले मिलेगी कौन सी यह नहीं को दिख जाएगी नरंदा दिख जाएगी मद्ध्यपरदेश में बयालिस बयालिस वाला ayam की ओप्षिन नजर आ रहा है यह लास्ट भाला फिर आपको दिख जाएगी गोदावरी गोदावरी के बाद आपको मिलने वाली है बिटakah कौनसी नदी कृष्ण McD नदी और सबसे लाष्ट में जाने वाली कावेरी नदी यह भारत की नदियों का किरम है भारत की नदियों का जो किरम है व कुछ इस फिरकार से है 42-351 सबसे उपर GANGA फिर उसके कावेरी option number D option number D आपका राइट होगा उपर दिखाना भी यह कौन महराज परेशान आत्मा बस कि सर जी ऐसे कुश्चन छेत्रफल के हिसाब से भी हो सकते हैं अगर लिख कर देगा कुश्चन में तो हो सकता है वरना आपको logic लगा कर देखना है अगर छेत्रफल वाला लग रहा है तो छेत्रफल वाला लगाना या उत्तर से दक्षन की तरफ वाला लग रहा है तो वह लगाना ठीक है कुश्चन में या तो वह लिख कर देगा अगर लिख कर नहीं देगा तो दोनों लग सक है वो ज़ादा तर जैसा की एरिया के बारे में बोलने लगे जैसे गिरह दे दिया आपको गिरह जो है आपके प्लैनेट उनको पूछेगा कि इनके आकार के उपर बता हो आकार का करम यह सूरिया से दूरी का वह ज्यादा तर यहां तो कुशन में बोल देता है अगर नहीं बोलता तो आप दोनों को रखोगे फिर चेक करोगे और कंपेर करोगे दोनों नहीं मिलेंगे मिलेगा एक ही आपको अप्शन में ठीक है आए रोजगार सेवा निर्विती साथ्षतकार सिक्षा और पदौनती स सब्से पीण सिक्षा की ijucation आप पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब क्हेलोगे खुदोगे होगे खराब ठीक है तो हया सब्से पहले क्या है सब्से पहले क्या है सिक्षा एज्यूकेशन आपने पढ़हाई स्टाट की अच्छे से मेहनत की आपका सेलेक्षन हुआ scg में और आपको रोजगार मिल गया शिक्षा के बाद आपको मिला नहीं इंटर्व्यू आएगा पहले तो इंटर्व्यू सक्षतकार आपने पढ़ाई लिखाई की आपका इंटर्व्यूद्यू को आप बोल सकते हो जैसे कि आपका टेस्ट हुआ आप SSC GD की तयारी कर रहे हो तो education सिक्षा अपने प्राप्त की फिर आपका टेस्ट हुआ एक्जाम चार नंबर आएगा उसके बाद मिलेगी उसके बाद मिलेगी जब आप यहां टेस्ट को पास कर लोगे सक्षतकार इंटर्विव के बाद आपको रोजगार मिलेगा जब रोजगार मिल गया तो तन खा ही आएगी अगले महीने के लास्ट में ही बिलकुल है ना महीने के लास्ट में थनका भी सीधे खाते में पहुच जाएगी एकदम आए इंकम हो गई इंकम होने के आ लिए घर परिवार सेटल कर लिया बाल बच्चे हो लिये उनकी साधी कर दी और आपकी भीया яться की retirement भी आ गई है घर बैठो और फिर फिर life की retirement ऑठ्छनawan भी लांस ना सबसे जाएगा सबसे कंभा सत्या है इस दुनिया का life से भी रिटार्वेंट मिल जाएगा सबसे लास्ट में जाक है तो चाउवन एक्किस तड़े सट चाउवन एक्किस तड़े सट ऑप्शन नंबर डी एकदम बहत्रीन नेक्स्ट लो जिसकी बात कर रहा था वही कुष्इन आगया दिये गए सब्दों का तर्क और अर्थ के आधार पर विवस्तित करिए सूरिये से दूरी लिख कर दे दिया सूरिये से दूरी का बताना है आपको सूरिये दूरी बट आगर लिख कर नहीं देगा ना तो आपको दोनों चीज मनानी है आकार भी चेक करना है और सूरिय से दूरी भी चेक करनी है जब लिख कर दे रहा है तो फिर सूरिय से दूरी वाला ही लॉजिक लगाओ जो गिरह है वो सूरिय से दूरी पर किस पिरकार से हैं किस पिरकार से सबसे नजदीक कौन सा गिरह आएगा सूरिय प्रत्वी के बाद मंगल आएगा मंगल के बाद बिटा ब्रस्पती आएगा ब्रस्पती के बाद आपका सनी आएगा तो 451-632 451-632 option number B आ गया मजा मजा आ गया होगा एकदम सांदर तरीके से अगर लिख कर देता आकार के आधार पर तो फिर इनको आकार के आधार पर रखते ठीक है चलो जी बटते हैं next की तरफ दिए गए सब्दों का तारकिक आधार पर विवस्तित कीजिए अनुचेद पेराग्राफ हो गया वाक्य सेंटेंस हो गया अक्षर हो गया लेटर वाक्यांस हो गया फ्रेज और सब्द हो गया वर्ड्स तो सबसे पहले क्या होता है सबसे पहले अक्षर होते हैं अक्षरों से मिलकर क्या बनते हैं सब्दों से मिलकर क्या बनते हैं सब्दों से मिलकर क्या बनते हैं फटाफट से देखो यहां दिया गया है अक्षर अक्षरों से मिलकर बनेंगे आपके सब्द और सब्द से मिलकर बनता है वाक्यांस वाक्य का अंस है ना वाक्य का अंस और से मिलकर फिर बनता है आपका पूरा सेंटेंस वाक्य के बाद आपका बिटा क्या होता है फिर वाक्यों से मिलकर बनते हैं आपके अनुच्छेद यानि की जो पैराग्राफ होते हैं 35421 बहुत ही सांदार और जबरदस्त कहां है यह रहा फर्स्ट ऑप्शन पर बिलकुल गज की तरफ चलो जी बिलकुल सांदार बिलकुल सांदार ठाकुर भी आपको बता दिया जाएगा देखो अभी आप कोर्स को तो कंप्लीट कर लो पहले हना प्रेक्टिस सेट के बारे मां आपको सब कुछ बता दिया जाएगा सब कुछ आपको जानकारी दी जाएगी ठीक है चलो जी फटाफट से बताओ फटाफट से बताओ सर ये चैप्टर बहुत हार्ड लगता है बटा चैप्टर हार्ड नहीं है ये चैप्टर हार्ड क्यूं है क्योंकि इसमें सभी सभी चीजों का निचोड मिला हुआ है आपको यह इस बज़े से hard लगता है लेकिन hard नहीं है वास्तम में चेप्टर तो आसान है अगर आपको बाहर की चीजों की जानकारी होगी इसी बज़े से तो लास्ट में करा रहा हूं क्यूंग आपकी जीके भी बहुत ज्यादा होगी अब तक इसी बज़े से मैंने लास्ट में रखा इस चेप्टर को वरना सुरू में करा देता मैं तो इसको पत्र डिलिवरी डाक घर डाकिया पोस्ट बॉक्स इसके बारे में तो पढ़ने की जरूती नहीं है आप जानती हो सबसे पहले क्या होगा लेटर आपके हाथ में पत्र है पत् उसके घर आपको भेजना था वह डाकिया उसको कहां पहुंचा देगा डिलिवरी कर देगा उसकी जहां उसको पहुंचाना था 145 23 कहां पर है option नंबर बी पर 145 23 option नंबर बी खिलियर हुआ नेक्स्ट नेक्स्ट पर आजाओ नेक्स्ट पर दिये गए सब्दों का अर्थ और तरक के आधार पर देखो माउंट आबू माउंट आबू जानते हो कहां पड़ता है विस्व भारत राजिस्थान नक्की जील जील के बारे में दे दिया नक्की लेक नक्की जील कहां पड से शुरुवात में आएगा भाई यह option तो हो गया अबिके लिए गलत रिकांच फांच तीस में भी यह साम नकी धीश्पने मिलेगी माउन्ट अबू परवत्पर और राजिस्थान और माउन्ट आबू कहां पर राजिस्थान एं राजिस्थान कहां है अमेरिका मैं तो नाय राजिस्थान ये बताओ भारत में ही है और भारत कहां हो गया विश्व के अंदर 514 बत्तिस 514 बत्तिस ऑप्शन नमबर एही बिलकुल सांदार होने वाला है बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ कुशन नमबर 26 चेक करो बिटा कुशन नमबर 26 इस पीड मे चेक करो और बताओ जल्दी से जल्दी से बताओ माइक्रोन मीटर मील मिली मीटर किलो मीटर सेंटी मीटर यहां कुछ मातरक दिये गए हैं तो सबसे छोटी का ही क्या है बिटा सबसे छोटी यूनिट क्या है माइक्रोन माइक्रोन सबसे छोटा है एक नमबर एक नमबर दो समाया हुआ है अभी के लिए इनको गलत करूँगा हो सकता है कि बड़े से छोटे की तरफ आ जाए तो ये भी हो सकता था ठीक है ना क्योंकि एक नंबर यहां भी लिखा हुआ है लेकिन ये गलत हो जाएगा फिक्स है चलो माइक्रोन के बाद आने वाला है बिटा आपका क्या मिली मीटर या सेंटी मीटर या मीटर या मील या किलो मीटर चेक करो मिली मीटर आने वाला है मिली मीटर और मिली मीटर के इससे बड़ा होगा आपका सेंटी मीटर से बड़ा होगा आपका मीटर और मीटर से भी बड़ा क्या होगा बिटा किलो मीटर किलो मीटर इससे भी ब पराबर नहीं है मत करो बेटा लाइक मत करो कोई बात नहीं चौध है बासट और तड़िपन ऑप्शन नंबर सी एकदम राइट होगा मेरे कुश्चनों में बदलाब नहीं होने वाला मैं तो ऐसे ही लाता रहूँगा अच्छे अच्छे कुश्चन ठीक है तुम लाइक करो या मत करो आंधर परदेश मद्यपरदेश अरुनाचल परदेश उत्तर परदेश हिमाचल परदेश यह क्या है भई आबादी के अनुसार आबादी के अनुसार मतलब की जनसंख्या के आधार पर लिखके दे रहा है कुश्चन में तो आपको जनसंख्या के आधार पर लग जन संख्या तो उत्तर पर्देश की सी नजर आ रही है इनमें तो मुझे बयांद पर्देश मध्या पर्देश अरुनाचल पर्देश उत्तर पर्देश हिमाचल पर्देश सबसे बड़ी सबसे जादा जन संख्या उत्तर पर्देश की है और सबसे कम सबसे कम है आपकी अरु पी में और सबसे कम हो गई अरुनाचल परदेश में या सबसे कम सुरुवात में होगा सबसे ज़्यादा लाश्ट में होगा कंडीशन तो यही बन सकती है तो option की मदद ले लो थोड़ा सा चार और तीन नहीं बनी बात चार और तीन बन सकती है चार और तीन बन सकती है चार और पांच नहीं बनेगी तो दो option बचे हमारे पास सबसे ज़्यादा जनसंख्या उत्तर परदेश की फिर उसके बाद नंबर भहिया किसका आएगा उसके बाद मध्य परदेश का नंबर उत्तर परदेश के बाद मध्य परदेश में है दो option B right होने वाला है क्योंकि यहाँ एक दिया है आंद परदेश ये गलत हो आंद परदेश की ज़्यादा है या मध्य परदेश की ज़्यादा है चेक करो बई, चार के बाद आनप्रदेश की ज़्यादा है जन संख्या क्या, चेक करना बई भी आ रहा है आपका, मुझे ऐसा लग रहा है जिसे MP की ज़्यादा हो चेक करो फटा फट से, आप बताओ क्या रहा है आपका अंसर बताओ फटा फट से, भाई, अब B और C में confusion हो गया B और C में confusion देखो, आप एक कुश्चन एक कुश्चन आपके लिए मैंने ये दिया और आप इन दोनों में confusion हो गए, भाई देखना जरा, दो और एक, एक और दो कौन सा पहले आएगा, कौन सा पहले आएगा, फटा फट से बताओ, MP, MP और आपका कौन सा था दूसरा, आन परदेश, AP किसकी ज़्यादा है, किसकी ज़्यादा है, फटा फट से बताओ मुझे कमेंट दिखाओ, कमेंट दिखाओ जुल्दी से यूपी पुलिस के लिए किलास, हाँ बेटा ले सकते हो, यूपी पुलिस के लिए ले सकते हो चलो बेटा, फटा फट से चेक करना है, इसको थोड़ा सा, इसको आप देखना जन संक्या किसकी ज़्यादा है, मैं इसको आपके लिए छोड़ रहा हूँ कुश्चन को, ठीक है, और कल की किलास में मैं आपको बता दूँगा, साइद मुझे तो मद्य परदेश की ज़्या और फिर बेटा, आपका हिमाचल परदेश और लास्ट में आपका, तो आप एक बार चेक कर लेना जरूर, अभी वरतमान में मुझे नहीं मालूम, रियलिटी में मैं आपको बताऊं कि MP या आपका AP कौन से की ज़्यादा है, मुझे वैसे वास्तम में ये लग रहा है, आप एक बार चेक कर लेना जरूर, फिर बाकी मैं देख लूँगा, और मैं आपको बता दूँगा कि इसका अंसर क्या है, नेक्स्ट, कुशन नमबर 28, कुशन नमबर 28, पता नहीं सर, कुछ लोग कह रहें MP की है, कुछ लोग कह रहें AP की, हाना, चलो, ठीक है, MP की ज़्यादा है सर, हाँ मैं बोलता रहा हूँ ना, मुझे लग रहा था, MP की ज़्यादा है, तो, ये ठीक है, ये ठीक है बेटा, ये ठीक है, इसको लगा लेना, चलो जी, बढ़ते हैं आगे की तरफ, मगरमच, छिपकली, वहेल, घरेलू मक्खी और बंदर, सबसे छोटा क्या है, सबसे छोटा है, इसमें घरेलू मक्खी, हाना, हाउस फिलाई, और उसके बाद, उसके बाद आने वाला है, इसमें क्या, हाउस फिलाई के बाद, बिटा, छिपकली आएगी, दो नमबर, दो न option number D एकदम राइट है सर तेलंगाना अलग होने से MP की ज़्यादा है हाँ बिटा मैंने उसी पिरकार से रखा है उसी पिरकार से रखा है शलो next मुझा इसे पताने की आवशकता हीành साथ है सब्से कं बुझा dipping वाला इसको अपने आप ने वाला है सब्से कं बुझा वाला ये सिस्टु बुझो के बाद आने वाला है सिस्ट बुझ के àsफट बूझ के बाद आएगा आपका अस्ट भुज पांच नंबर और फिर दो नंबर 314-52 314-52 option number first option number first एकदम correct होगा question number 13-30 question number 30 है बिटा ये भारत की जो सैना है उसके किरम rank दिए गए है rank तो सबसे बड़ी rank कौन सी सबसे सबसे बड़ी RINK तो फिल्ड मारसल होती है सबसे बड़ी RINK क्या जाएगी फिल्ड मारसल आपके सामने आजाएगी फिर जनरल आ ऐगा जनरके बाद अपका बिरगेडियर यहाँ देखा होगा राजकुमार जी को है ना बिर्गेडियर सूर्यदेव फिर फिर आपका बिटा करनल आएगा और करनल के बाद लास्ट में लेफ्टिनेंट बचा हुआ है लेफ्टिनेंट लेफ्टिनेंट बोलते हैं ऑप्शन कौन सा सही है पच्छिस तीन सो चौद है एकदम सांदार और बहतरीन कुष्षन एकदम गजब नेक्स्ट कुशन नम्बर 31 फटाफट से चेक करो इसके बाद एक कुश्षन और बचा हुआ है और इन्दो और और सबसे छोटा हो जाएगा वर्ग फिट, स्क्वेर फिट, नहीं, वर्ग इंच आएगा, अभी तो इंच भी तो दिया है, इंच सबसे छोटा है, इंच के बाद आएगा वर्ग फिट, वर्ग फिट पांच नमबर, और फिर आएगा आपका बिटा वर्ग याड, वर्ग या है 35214 option number option number यह रहा आपका 35214 option number C आखरी कुश्चन आज का आखरी कुश्चन है फटाफट से बता दो कौन सा जवाब सही होने वाला है कोई आपने कोई आपने बीज यानि की सीड कोई बी पौधा आप लगाना चाहरे हो उसका बीज आपने जो है जमीन के अंदर बोया है हना तो सबसे पहले आपने क्या किया की वीज है मालो आपको और आपको कोई फसल होगा निया गैहूं की बात कर लेकिन यहां बाल विरक्ष भी दिया गया है जो छोटा चोटा गेहूं का पौधा है तो बाल विरक्ष पहले आएगा फिर वो पौधा बनेगा और सबसे लाश्ट में फूर वो विरक्ष ट्री तेई से पान सो चौध है ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा एक् साथ स्टार्ट होंगे पहले घड़ी कराऊंगा उसके बाद कलेंडर को कराऊंगा ठीक है दोस्तों बाकी मिलते हैं आप से कल अपने वाले समय पर एकदम बहत्रीन तरीके से चेप्टर होगा क्लोक घड़ी क्लोक और क्लेंडर से कुश्चन पूछ लिए जाते हैं कभी कभ ठीक है तो सभी को आज के लिए मेरी तरब से बिटा नमस्कार है और मैट की क्लास का समय हो चुका है जल्दी से पहुचेंगे सभी लोग मैट की क्लास में ठीक है दोस्तों नमस्कार धन्यवाद टाटा बाई-बाई